Subscribe कर लें डॉक्टर मनदीप दहिया चैनल को, बेल को दबाकर नोटिफिकेशन ऑन कर लें लेटेस्ट हेल्थ वीडियो सबसे पहले देखने के।
दोस्तों आज हम बात करेंगे बहुत ही कॉमन जो बच्चों में भी मिलने लगी है समस्या, वो है नी क्रैकलिंग की, घुटने से कट कट की आवाज़ आने की, कि आपके नी से साउंड आने लगी है क्रैकलिंग की। उम्र चाहे कोई भी है, देखा गया कि बच्चों में भी ये आने लगी है। हालांकि बच्चों में जब ये आती है तो उसके कई कारण होते हैं। बढ़ती उम्र के साथ बच्चों की हाइट बढ़नी होती है, उससे हड्डियां कभी ना कभी एक दूसरे से टकराती हैं, वो कोई परेशानी वाली बात नहीं होती है। उनकी हाथों में से आवाज़ आती है या घुटनों में से, वो इतनी परेशानी वाली बात नहीं होती है। पर कई चीज़ें हैं जहाँ पे हमें देखना भी चाहिए ये कारण क्या है। दोस्तों आज हम बात करेंगे कि ये इसका कारण क्या है और इसके इलाज क्या है। तो नब्बे परसेंट लोग क्या करते हैं, वो दर्द वाली दवाइयाँ ही खा रहे हैं, चाहे वो होम्योपैथी में हो, चाहे आयुर्वेदा में हो, चाहे वो इंग्लिश हो, जो कि इस बीमारी का इलाज नहीं हो सकता कभी भी, बाद में उनको घुटने बदलवाने पड़ते हैं। दस परसेंट जो लोग हैं वही इसका परमानेंट इलाज कर रहे हैं। वो डायग्नोस करते हैं कि उसके घुटने से ये कट कट की आवाज़ या नी क्रैकलिंग साउंड आ क्यों रही है, ताकि उस बीमारी के हिसाब से अच्छी दवाई खाकर जो उसी बीमारी के लिए दवा बनी है अपनी बीमारी को परमानेंट ठीक कर सकें और ऑपरेशन से बच सकें। सबसे पहले जान लें कि ये आता क्या है, ये साउंड होता क्या है, कब ये डरने की बात है, कब ये चिंता की बात नहीं है। दोस्तों ये दर्द के साथ भी आ सकता है और बिना दर्द के भी आपको आ सकता है। जैसे आपकी उम्र है इक्कीस बाईस के ऊपर है, तब आपको चिंता करने की बात है, चाहे ये घुटनों से आवाज़ है वो बिना दर्द की ही आए। अगर उससे नीचे है तो आप टेंशन फ्री हो सकते हैं। तो इसमें होता क्या है असली में, देखिए ये दोनों हड्डियों के बीच में एक खाली जगह होती है और इन खाली जगह में एक ग्रीस जैसा लिक्विड भरा होता है, जिसको डॉक्टर बोलते हैं कि आपका पानी सूख गया है, आपकी ग्रीस सूख गई है। तो ये ग्रीस होना ज़रूरी है। अब क्या हुआ है, किसी ना किसी कारण है आपकी, इसको साइनोवियल फ्लूइड बोलते हैं, कि ये ग्रीस सूख गई है। जैसे ये ग्रीस सूख जाएगी तो आपकी हड्डियां एक दूसरे से टकराने वाली हालत हो जाएगी, क्योंकि ये ग्रीस है, इसको एक दूसरे से टकराने नहीं देती, जॉइंट आपका बढ़िया स्मूथली चलता है। तो ग्रीस इसके बीच में होगी तो हड्डियां टकराएंगी भी तो आपको आवाज़ नहीं आएगी, आपकी ग्रीस सूख गई है। ये एक कारण हो सकता है। दूसरा कारण क्या है कि ये जो आपकी हड्डियों के सिरे हैं यही बढ़ गए हैं, जो नॉर्मली यहाँ तक था ये दोनों बढ़कर एक दूसरे से टकराने लग गए हैं। अब ये बढ़ने के भी कई कारण हो सकते हैं। एक बीमारी को बोलते हैं एक्सोस्टोसिस, जिसके अंदर हड्डी ये सूज कर इतनी बढ़ जाती है कि दोनों हड्डियां टकराने लग जाती है, ग्रीस चाहे हो चाहे ना हो। और इसके बाद है कैल्शियम है। कई लोग क्या करते हैं, दर्द वाली गोलियों के साथ कैल्शियम बिना जाने खाते रहते हैं, या दर्द वाली गोली किसी और बीमारी के लिए खाते हैं, तब भी जहाँ पे इन दोनों हड्डियों के ऊपर कैल्शियम जम जाता है। तो कैल्शियम जमने की वजह से ये हड्डियां एक दूसरे के साथ बढ़ के टकराने लग जाती, ये भी कारण हो सकता है। सूजन चल रही है, ये इसका कारण है कि या तो ये हड्डियों के सिरे बढ़ के एक दूसरे से टकराने लग गए हैं या ग्रीस वहां से गायब हो गई है। अब सारा इलाज ही जो दस परसेंट लोग इस बीमारी को ठीक कर लेते हैं इसी पे फोकस होता है, डायग्नोज बनाकर एक्सरे करवाकर कि ये हुआ क्या है जो साउंड आने लगी है। तो इसके कई सारे कारण हो सकते हैं, पहले जान लेते हैं कारण क्या है ऐसे ही हड्डियों के टकराने के और हड्डियों के सूजने के और घुटनों से आवाज़ आने के कारण कई सारे हो सकते हैं। तो जैसे कि महिलाओं में खास करके जिन्होंने अबॉर्शन पिल्स खाई हो, चाहे वो पंद्रह साल पहले खाई हो, कैल्शियम ज़्यादा खा रहे हैं आप, दर्द वाली दवाइयाँ खा रहे हैं किसी बीमारी के लिए, जैसे घुटने वाले लोग यही करते हैं, चाहे होम्योपैथी में चले जाएँ, चाहे आयुर्वेदा में, चाहे इंग्लिश में, वो दर्द निवारक गोलियाँ ही खाते रहते हैं। तो ये एक कारण है। थायराइड है, चाहे थायराइड की गोली खा ही रहे हैं, जैसे कई लोगों ने मेरे थायराइड वाली वीडियो देखी हो तो आपको पता हो कि थायराइड की गोली थायराइड का परमानेंट इलाज नहीं है, बीमारी अंदर वैसे ही चलती रहती है। तो ये भी कारण हो सकता है। प्लेटलेट आपके लो हैं, यूरिक एसिड आपका बढ़ा हुआ है, स्टीरॉयड आप खा रहे हैं, ई एस आर आपका बढ़ा हुआ है, आपको रूमेटॉइड आर्थराइटिस है, आपका ए एस ओ पॉजिटिव है, आपका सी आर पी पॉजिटिव है, तो ये भी सारे टेस्ट करवा लेने चाहिए क्योंकि ये सारे घुटनों में से आवाज़ आने की कट कट के कारण है। तो ये कारण है, कारण के हिसाब से ही आपका इलाज होगा, क्योंकि अगर कैल्शियम आपकी बॉडी में ज़्यादा बढ़ गया है तो वो यहाँ पे जम जाएगा। जब कैल्शियम की दवाइयाँ आपने खाने लग गए हैं तो हड्डियाँ बढ़कर एक दूसरे से टकराने लग गई। तो नॉर्मल मान लो हड्डी की बाउंड्री ये है, एक दूसरे से इतना दूर है ये, अगर ये हड्डी बढ़ जाए तो ऐसे ये एक दूसरे से टकराने लग जाती हैं, यही होता है। अब चलते हैं इसके इलाज की ओर। इसका इलाज क्या हो सकता है? जब तक देखिए आपको पता नहीं है क्या कारण है, कैसे हड्डी बढ़ी हुई है, कहाँ तक बढ़ी हुई है, तब तक कोई भी ऐसे ना दवाइयाँ खाएं। तो तब तक आप एक काम कर सकते हैं, मलट्ठी और काली मिर्च है, ये दोनों इस बीमारी के लिए बहुत ही रामबाण दवा है। मलट्ठी के बारे में आपको पता होना चाहिए, रिसर्च हुई है कि इसके अंदर गुण है कि ये जो ग्रीस है जो आपकी ख़त्म हो गई है ये दोबारा बना सकती हैं, तो हड्डियां आपकी स्मूथली चलेंगी। जैसे इंजन के अंदर ऑयल हो तो बढ़िया चलता है, तो मलट्ठी के अंदर ये प्रॉपर्टी है। और दूसरा ये सूजन को भी कम करती है मलट्ठी। काली मिर्च के अंदर तो ये गुण, जिसने मेरी काली मिर्च वाली वीडियो देखी है उसको पता ही है कैसे हमने पूरा साइंटिफिकली एक्सप्लेन किया है इसको। काली मिर्च के अंदर प्रॉपर्टी है कि कोई भी हड्डी के अंदर मान लो ये सूजन आ गई थी, ये टकराने वाली हालत में थी, तो काली मिर्च उसको दोबारा से हड्डी को सूजन को कम कर सकती है। तो ये दोनों गुण है। तो आप इसको काली मिर्च एक से दो, मलट्ठी ज़्यादा से ज़्यादा एक चम्मच का तीसरा हिस्सा, ये दिन में एक बार लें गर्म दूध के साथ, और आपको असर है लगभग ये दो तीन दिन के अंदर दिखने लग जाएगा। और ये बहुत ही बढ़िया घरेलू इलाज है। और तब तक अपनी जांच करवाकर परमानेंट ट्रीटमेंट से कराने के लिए डॉक्टर से भी मिले। तो इसके बिना ही मेरे चैनल पर बहुत सारे हेल्थ टॉपिक्स और वीडियोज़ आए, गठिया, allergy, asthma, brain tumour, cancer, कैसे हम थायराइड का और डायबिटीज़ का परमानेंट इलाज कर सकते हैं, कैसे एच I V AIDS का ट्रीटमेंट होता है और कैसे हार्ट की एफिशिएंसी किसी कम है, वाल्व डैमेज है, बिना ऑपरेशन के कैसे इलाज कर सकते हैं। कैंसर के ऊपर लेटेस्ट वीडियो मेरे चैनल पर आए, देख सकते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।